फ्रेंड्स, मैं Priyanka, welcome to my channel. आज की ये रेसिपी आपको पसंद आती हो तो प्लीज़ मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन को दबाएं और ये रेसिपी अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
चिकन खाना पसंद है तो इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करके देखें। तो चलिए फ्रेंड्स, आज बनाते हैं zafrani mughlai korma. इस रेसिपी के साथ आप सिर्फ चिकन ही नहीं, मटन या फिर वेज रेसिपीज़ भी बना सकते हो। तो रेसिपी को ज़रूर देखें, पूरा देखें, ध्यान से देखें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए चिकन के पीसेस। यहाँ पर मैंने 750 ग्राम चिकन को अच्छे से धो करके साफ़ कर लिया है। उसके बाद इसमें ऐड करेंगे नमक स्वाद अनुसार। नमक एक ही बार में डालनी है तो ध्यान से डालें। फिर डालेंगे ग्रीन चिली पेस्ट। फिर हमें चाहिए अदरक और लहसुन का पेस्ट, ये मैंने दो बड़े चम्मच ले लिया है। साथ में हमें चाहिए काजू का पेस्ट। यहाँ पर मैंने 50 ग्राम काजू को थोड़े से पानी के साथ मिलाकर पेस्ट बना लिया है। साथ में हमें चाहिए हंकड़। हंकड़ का मतलब क्या होता है, दही में जब पानी नहीं होता है तो दही को मैंने इस तरह से छन्नी में निकाल लिया था और एक कटोरी के ऊपर रख दिया था और कुछ ही देर में सारा पानी इसका अलग हो गए हैं। तो अभी ये जो कर्ड है इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है, तो इस दही को हमें यूज़ करना है जिसे कहते हैं हंकर्ड। साथ में हमें चाहिए दो चम्मच घी। तो अभी इन सब चीज़ों को हमें अच्छे से मैरिनेट करना है। इस रेसिपी में हमें बहुत ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत नहीं होती है। तो यहाँ पर स्पैचुला से मैरिनेट करने में प्रॉब्लम हो रही है तो मैं हाथ की मदद से इसे अच्छे से मसल मसल के मैरिनेट कर लूँगी और ये काम बहुत जल्दी जल्दी हो भी जाता है हाथ की मदद से। तो इसे मैरिनेट करने के बाद इसे एक घंटे के लिए हमें फ्रिज में रखना है ताकि मैरिनेशन अच्छी तरह से हो जाए। तो पहले इसे एक घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। उसके बाद कढ़ाई में तेल गरम कर लेंगे। आप चाहो तो घी भी ऐड कर सकते हो, पर मैंने दोनों का यूज़ किया है। फिर यहाँ पर ऐड कर देंगे कटे हुए प्याज। प्याज को मैंने बहुत ही पतला पतला काट लिया है और यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज लिया है। अभी प्याज को हमें गोल्डन होने तक फ्राई करना है, मतलब प्याज को हमें ब्राउन नहीं बनाना है, सिर्फ गोल्डन कलर में आ जाए तब हमें प्याज को कढ़ाई में से निकाल के अलग करना है। तो यहाँ पर ये गोल्डन हो चुके हैं, लेकिन काफ़ी ज़्यादा झाग आ रहे हैं तो मैं आपको नहीं दिखा पा रही हूँ। तो अभी क्या करेंगे, एक छन्नी की मदद से इसे छान के अलग कर लेंगे ताकि जो तेल और प्याज है वो अलग हो जाए। फिर उसी तेल में ऐड कर देंगे थोड़े से काजू और इसे भी हल्का सा फ्राई करके निकाल लेंगे और ये हमें चाहिए गार्निशिंग के लिए। फिर इसमें ऐड कर देंगे काला इलायची, जो बड़े वाले इलायची होते हैं, जावित्री, थोड़ी सी ब्लैक स्टोन फ्लावर जिसे कहते हैं, मतलब ये जो है ना, ये पत्थर का फूल होते हैं, ये बाज़ार में आसानी से मिल जाते हैं। तो इन सब चीज़ों को पहले इसमें डाल के थोड़ी सी फ्राई कर लेंगे और उसके बाद इसमें ऐड कर देंगे मैरिनेटेड चिकन। तो मैरिनेटेड चिकन को डालने के बाद यहाँ पर हमें और कोई भी चीज़ डालने की ज़रूरत नहीं होती है मसाले में। तो हम अभी इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और गैस का फ्लेम मीडियम रख के इसे कुछ देर के लिए पका लेंगे। फिर इसमें ऐड कर देंगे रोज़ वाटर आधा चम्मच और केवड़ा वाटर एक चम्मच, क्योंकि ये मुगलाई खाना है तो इसमें इन सब चीज़ों की डालना ज़रूरी होती है, तभी इसका फ्लेवर अच्छे आते हैं। तो सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद इसे ढक्कन लगा देंगे और ढक्कन लगाकर तब तक कुक करना है जब तक कि चिकन पूरी तरह से रेडी हो जाए। तो इसे ढक्कन लगाकर छोड़ देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो चिकन रेडी हो चुके हैं। तो आखिर में इसमें डाल देंगे फ्राई की हुई प्याज और ये जो है ये है सैफरन वाटर। ये तो डालना ज़रूरी ही है क्योंकि ये यहाँ पर मैंने एक चुटकी सैफरन को नॉर्मल पानी के साथ भिगो कर रख दिया था एक घंटा पहले, ताकि इसका कलर और फ्लेवर पानी में आ जाए। तो इसे हमें डालना है इसमें, क्योंकि ये जो है इससे ही इसका टेस्ट अच्छे आते हैं, तो इसीलिए मैं इसे एकदम आखिर में डालना पसंद करती हूँ और आखिर में डालने से इसका फ्लेवर रहते हैं खाने में, नहीं तो पहले डाल देंगे तो फ्लेवर कम हो जाते हैं। तो इसे मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से और फिर इसे ढक्कन लगाकर कुछ देर रखने देंगे, गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। और फिर ये देखिए, ये हमारा चिकन बन के तैयार हो गए हैं। इसे गर्मा गर्म सर्व कर दे। रोटी, पराठा, चावल, नान, कुलचा कुछ भी देकर आप इसे सर्व कर सकते हो। ये एकदम लाइट चिकन की डिश है, बहुत ज़्यादा हेवी नहीं होते हैं, बहुत ज़्यादा सामान की ज़रूरत हमें इसमें नहीं होते हैं। तो घर पर इसे एक बार ज़रूर ट्राई करके देखें और फिर मुझे बताइए कि आपकी चिकन की ये रेसिपी कैसे बनी है। और कोई भी सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें और रेसिपी को शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों के साथ ताकि ये सभी को पता चले। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ।